येशु लाजर का मृत्यक मां से जिलाय कर थीं। लाजर नाम के एक ठीमें नहीं रहो हैं। वो खिदूठी बहनी रही हैं। जिनकर नाम मर्यम और मार्था रहे हैं। वो सब येशु के घनिष्ट मित्र रहे हैं। एक दिन वो ने येशु का बताईन कि लाजर बहुत बिमार होई गहा। जब येशु ये सुनिन तउं कहिन जब बिमारी लाजर के मरे के साथ समापना होई। एक्खे बजाए ये मनें का परिमात्मा के आदर करा के लाने अगवाई करी। येशु अपन मित्रन से फ्रेम करत जहां उन रहे हैं उन उन दू दिन तक इंतिजार करीं। उन दू दिन के बाद उन अपन चेलन से कहीं। आओ वापिस येहुदिया का चली। चेला जवाब दें। पर हे गुरु अब इन कुछ समय पहले उनके मनें तो ही मार डालना का चाहत रहें। येशु कहीं। हमार मित्र लाजर सो गहा। अव मोही वही जगामा कहा। येशु के चेला जवाब दें। ये प्रभु अगर लाजर सो गहा तब वह ठीक हो जई। तब येशु उन्ही साप साप कह दें। लाजर मर गहा। मैं खुश हो की मैं हुन नहीं रहा हूं। ताकि तुम मोरे उप पर विश्वास कर सका। जब येशु लाजर के गाउं पहुचीन ता लाजर कमरे पहले से चार दिन होगर रहू ह। मार्था येशु से मिले कि लाने बाहर आई और कहिस ते प्रभु अगर ते हिन होते तमोर भाई न मरत पर मैं विश्वास करत हूं कि जोन कुछ भी ते प मैं हूं जोन को मुरी उपर विश्वास करत हूं अगर वह मर भी जई तब हूं जी जोन को मुरी उपर विश्वास करत हूं वह कभू न मरी काते एक उपर विश्वास करते हस। मार्था जवाब दैस ये प्रभु मैं विश्वास करत हूं कि ते पर मात्मा के बेटपा मसी आहे तब मर्यम आई वह युशु के गोड मा गिर के कहिस है प्रभु अगर ते हिन होते तम और भाई ना मरत युशु वोसे पूछिन तुम लाजर का कहां रखे हा उन उन ही बताईन कब्र मा आओ देख ले तब युशु रुमा लगे वह कब्र एक्ठे गुफ़ा रही ही ज देखे द्वार में एक्ठे पत्थर का तुड़काव गरा हो जब युशु कब्र मा पहुँचीन ता उन उन ही कहिन पत्थर का हटा दिया परमार्था कहिस ओही मरे चार दिन हो चुको हा ओखे से बद्बू आउथ होई युशु जवाब दैन का मैं तुम्ही नहीं कहे रह हो हूं कि अगर तुम मोरे उपर विश्वास करिया ता परमात्मा के सामत का देखिया एई लुश वगत्थर का लेके कहिन है पीता मोर्षमले के लाने मैं तुर्धनिवात करत हूँ मैं जाना थूँ किते हमेशा मोर्थ सुनते हस परमाहिन ख़ड़े इन समनेन के लाने कहे हों तैकि इंविश्वास करां कि ते मोही भेजे हस तब यिश्व आवाज लगाईं ए लाजर बाहर निकला लाजर बाहर निकलाओ वह अभू भी कफन मा लिप्टो रहो हां यिश्व उसे कहिं यह कफन का निकाले मा वह खरमदत करा आउ वही स्वतंत्र करा यह चमतकार के पर विश्वास करीं पर यहुदीन के धार्मिक अगवा यिश्व से जला लगें एही से उं योजना बना मकिला ने एक साती कर्ठा हुईं कि कैसे यिश्व आव लाजर का मार डालो जाए योहन्ना 11 एक से 46 से बाइबल के कहानी